Terminologies of relational database मतलब वो बेसिक टर्म्स जो कि relational database के अंदर यूज होती है, वो अपन इस वीडियो के अंदर पढ़ लेते हैं, है ना? वो अपन यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं। जैसे सबसे पहले अपन देख लेते हैं Relation का मतलब क्या होता है। अब Relation का मतलब होता है टेबल। क्या होता है Relation का मतलब? टेबल से होता है। जैसे कि आपको यहाँ पर ये टेबल दे रखी है। अब Relation के अंदर क्या क्या होते हैं? Relation मतलब टेबल, और टेबल के अंदर क्या क्या होता है? टेबल के अंदर होती है रोज। जैसे कि यहाँ पर इस टेबल के अंदर तीन रो दे रखी है, है ना, रोज होती है। और क्या होता है? और होते हैं कॉलम्स। जैसे कि इस टेबल के अंदर कितनी कॉलम्स दे रखी है? एक, दो, है ना, तीन, चार, पांच और एक ये छह, मतलब सिक्स कॉलम्स। तो रोज का ये रोज हो गई और इन कॉलम्स का कलेक्शन ही क्या कहलाता है? टेबल कहलाता है। टेबल मतलब Relation. आपको एक बात याद रखनी है, जो आपका पेपर होगा उसके अंदर आपको टेबल नहीं बोलेगा, आपको क्या बोलेगा? Relation बोलेगा। मगर अपन इन शब्द को पहले ही देख लेते हैं, अपन को ये पता लग जाएगा कि Relation का मतलब क्या होता है, Tuple का मतलब क्या होता है, है ना, और Attribute का मतलब क्या होता है। जिससे अगर आप पेपर में अगर क्वेश्चन आता है तो आप समझ जाओगे अच्छा Relation, Relation मतलब टेबल, टेबल की बात कर रहा है ये, ठीक है, ऐसे करके आप समझ जाओगे। अब अपन इस Relation मतलब टेबल की डेफिनेशन देख लेते हैं। A relation refers to a table, मतलब एक Relation को टेबल कर सकते हो आप, that consist of rows and column, जो कि किसका कलेक्शन होता है? रोज और कॉलम्स का कनेक्शन होता है, या फिर आप बोल सकते हो जो कि रोज और कॉलम्स को रखता है, और यूज टू स्टोर डेटा, और इसका यूज क्या करने के लिए किया जाता है? डेटा को सेव करने के लिए किया जाता है, या फिर डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है। अब अपन दूसरे नंबर पे देख लेते हैं। दूसरे नंबर पे दे रखा है Tuple. अब देखो Tuple का मतलब क्या होता है। आप Tuple को record भी बोल सकते हो और रो भी बोल सकते हो। मतलब Tuple का मतलब होता है एक टेबल के अंदर जितनी भी रोज होती है उन सबको आप टपल्स बोल सकते हो। जैसे इस टेबल के अंदर तीन रोज है, है ना, इन तीनों को आप क्या बोल सकते हो? Tuple बोल सकते हो, record भी बोल सकते हो और रो भी बोल सकते हो। मतलब कि एक रो को, ये जो रो है, इन इस रो को आप record और ये record और Tuple के नाम से भी जानते हो। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे ले रखा है a tuple refers to a single row in a table, मतलब एक सिंगल रो को आप Tuple बोलोगे एक टेबल के अंदर। ये टेबल है, इसके अंदर एक सिंगल रो को क्या बोलोगे आप? Tuple बोल सकते हो या फिर रो भी बोल सकते हो। Tuple also known as row and records, मतलब आप इस Tuple को, मतलब एक रो को Tuple भी बोल सकते हो और record भी बोल सकते हो, या फिर बोल सकते हैं एक record, एक Tuple को रो और record भी कह सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब अपन तीसरे नंबर पे देख लेते हैं Attribute. Attribute का मतलब क्या होता है? देखो ये टेबल है, इस टेबल के अंदर Attribute का मतलब column से हो सकता है, है ना, या फिर फील्ड से भी हो सकता है। अब Attribute को आप column भी बोल सकते हो और फील्ड भी बोल सकते हो। तो अगर आपके क्वेश्चन के अंदर का अगर कहीं पे फील्ड लिखा हुआ आ जाए तो भी आप समझ जाना Attribute है, इसका मतलब, मतलब column है, है ना। इस टेबल के अंदर कितनी column है? एक, दो, तीन और ये चार और फाइव फाइव कॉलम्स हो गई ओके अब अपन इसके बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा। Attributes mean a entire column in a table मतलब ये जो पूरा का पूरा एंटायर column है ना, इसको ही क्या बोलते हो आप? Attribute बोल सकते हो column बोल सकते हो या फील्ड भी बोल सकते हो ओके या फिर आप बोल सकते हो attribute is also known as field और column जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे बताया ही Attribute को आप column और फील्ड के नाम से भी जानते हो। अब अपन फोर्थ नंबर पे किसको देख लेते हैं? ये Domain क्या होता है इसको समझ लेते हैं। तो ये आपके सामने एक टेबल है है ना? इस टेबल के अंदर अलग अलग column है। जैसे एक column ये हो गया पूरा का पूरा, है ना? ऐसे ही आपके सामने ये अलग अलग column है और हर एक column का, ये हर एक column का अपना एक क्या है? Domain है। आप बोलोगे सर नहीं समझ में आया। तो देखो यहाँ पर ये स्टूडेंट नाम की एक टेबल है। इस टेबल के अंदर आपको एक column ये है, इस column की जो आपको दे रखा है, यहाँ पे क्या दे रखा है? स्टूडेंट नेम। एक column ये है, इस column में आपको क्या दे रखा है? इस column में दे रखा है स्टूडेंट रोल नंबर। एक column ये है, इसके अंदर क्या दे रखा है? स्टूडेंट एड्रेस। और ऐसे ही एक पूरा का पूरा column ये आपको दे रखा है यहाँ पर, है ना? ये क्या दे रखा है? स्टूडेंट फोन नंबर। और हर एक इसका column का अपना एक अलग डेटा टाइप होता है, है ना? एक अलग डेटा टाइप होता है। आप बोलोगे सर कैसे? जैसे ये स्टूडेंट नेम है, इसका डेटा टाइप क्या होगा? स्ट्रिंग होगा। ये स्टूडेंट रोल नंबर का डेटा टाइप क्या होगा? इंट होगा। ऐसे ही स्टूडेंट एड्रेस का डेटा टाइप क्या होगा? तो आप यहाँ पर देख ही लो, ये देखो ये स्टूडेंट नेम है, इसका डेटा टाइप स्ट्रिंग है, रोल नंबर का डेटा टाइप क्या है? इंट है। और यहाँ पे स्टूडेंट एड्रेस दे रखा है वेरकेयर में, मतलब वेरकेयर का मतलब होता है वेरिएबल प्लस कैरेक्टर। जैसे आपका एड्रेस आप बोलोगे plot number 45 X Y Z Nagar, है ना, तो इसके अंदर क्या होता है? नंबर और कैरेक्टर दोनों आ रहे हैं, इसलिए इसका वेरकेयर रखते हैं। एड्रेस का अपन डेटा टाइप, और यहाँ पर ये जो स्टूडेंट फोन नंबर है इसको अपन लॉन्ग वैल्यू दे देते हैं। तो ये जो आपके दे रखे हैं ना स्ट्रिंग, इंट, ये सब क्या है? ये डेटा टाइप है। और हर एक column का एक पर्टिकुलर डेटा टाइप आपने जैसे ही फिक्स कर दिया तो उसके अंदर उसी टाइप की वैल्यू आएगी, मतलब सेट ऑफ वैल्यू सिर्फ वो ही आएगी जो आपने उसका डेटा टाइप दे रखा है। जैसे स्टूडेंट नेम हो गया, स्टूडेंट नेम के अंदर आप नाम डालोगे, जैसे स्ट्रिंग ही डालोगे इसके अंदर, जैसे जैसे कि आपने अपना नाम डाल दिया, आपका नाम है कोई जैसे एक्स वाई जेड, है ना, या फिर आप अपना यहाँ पे दूसरे जो column है इसमें अपना नाम डालोगे, आप अपना जैसे मान लो अमित डाल दिया आपने, है ना, अमित, तो ऐसे आप इसके अंदर सिर्फ स्ट्रिंग ही डाल सकते हो। अगर इसके अंदर आप नंबर डालोगे, जैसे वन डाल दिया या फिर टू डाल दिया, तो वो उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो Domain का मतलब ये होता है हर एक column का अपना एक पर्टिकुलर डेटा टाइप होता है, या फिर अपन बोल सकते हैं हर एक column के अंदर सेट ऑफ वैल्यू फिक्स कर दी जाती है, उस सेट ऑफ वैल्यू को ही आप उसके अंदर डाल सकते हो। उसके अलावा अगर आप कोई सा भी अलग वैल्यू डालोगे तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो यहाँ पर Domain का मतलब आपको समझ में आ ही चुका है। अपन एक बार इसकी डेफिनेशन भी देख लेते हैं। Domain means a set of values, मतलब एक सेट ऑफ वैल्यू से होता है Domain का मतलब। जैसे हर एक column का एक आप पर्टिकुलर डेटा टाइप सेट कर देते हो तो सिर्फ वही डेटा टाइप आप उसके अंदर डाल सकते हो, उसके अलावा नहीं डाल सकते। अगर डालोगे तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा column, है ना। आगे देखते हैं, the domain is the data type describing The type of values that can appear in each column, मतलब उसी टाइप की वैल्यू आप उस column के अंदर डाल सकते हो जिस टाइप की आपने उसके अंदर सेट करी। जैसे स्ट्रिंग कर दी या फिर इंट कर दिया तो इंटीजर वैल्यू ही डाल सकते हो ऐसे। ओके फ्रेंड्स, अब फिफ्थ नंबर पे अपन किसको समझ लेते हैं, ये रिलेशनल स्कैमा क्या होता है। देखो रिलेशनल स्कैमा से मतलब होता है टेबल की हेडिंग, है ना। जो भी आपकी हेडिंग होती है ना टेबल की, उस पूरी हेडिंग को आप क्या बोल सकते हो, रिलेशनल स्कैमा बोल सकते हो। अब ये रिलेशनल स्कैमा काम क्या करता है, तो ये स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है टेबल के। इस ये टेबल है, इस पूरी टेबल के स्ट्रक्चर को कौन डिफाइन करेगा, ये रिलेशनल स्कैमा डिफाइन करेगा। अब जैसे अपन देख लेते हैं एक बार नीचे, relational schema means the heading of the table, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया ही था। और स्ट्रक्चर को कैसे डिफाइन करता है वो यहाँ पे समझने की कोशिश करना। जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई है स्टूडेंट और उसके बाद में Attribute लिखे हुए हैं वन टू थ्री और फोर, है ना, इसको समझना। ये लिख लिया मैंने स्टूडेंट, प्लस मैंने क्या लिखे, ये Attribute लिख लिए, वन से लेकर Attribute ए वन से लेकर ए फोर तक लिख लिया। ये पूरा मिलकर क्या बना रहा है, ये पूरा मिलकर रिलेशनल स्कैमा कहते हैं इस पूरे को। और दूसरी बार ये स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है एक टेबल के। जैसे, जैसे मान लो ये ए वन है, यहाँ पर ये ए वन है ना, ये ए वन एक रोल नंबर नाम का Attribute है। इस रोल नंबर के अंदर अपन इंट नाम की डेटा टाइप सेट कर दिए तो इंटीजर वैल्यू ही आएगी। किसके अंदर, इसके अंदर सिर्फ इंटीजर वैल्यू ही आएगी इस पूरे column के अंदर। ओके फ्रेंड्स, तो ये अपन ने डिफाइन कर दिया। ऐसे ही ए टू का, ए टू के अंदर नेम लिख दिया अपन ने और उसको अपन ने डिफाइन कर दिया कैर, और ए थ्री के अंदर एड्रेस लिख दिया, इसको अपन ने वेर कैर लिख दिया, और ए फोर के अंदर अपन ने फोन नंबर डिफाइन किया। ए फोर की जगह अपन क्या कर रहे हैं, इस फोन नंबर को लिख देंगे और यहाँ पे इसको क्या सेट कर देंगे, इंट। तो ये सब तो क्या हो गए, ये सारे तो आपके Domain हो गए, है ना, Domain हो गया ये सारे तो, मतलब हर एक Attribute का एक Domain फिक्स होता है और उस Domain के हिसाब से ही हर एक यहाँ पे Attribute दे रखा है ना, हर एक Attribute का एक Domain होता है और उस Domain के हिसाब से ही इस पूरे column के अंदर, है ना, इस पूरे column के अंदर उसी वैल्यू को आप रख सकते हो। जैसे यहाँ पे ए वन में है रोल नंबर, यहाँ पे ए वन के अंदर अपन ने रोल नंबर सेट कर दिया, ओके, ये रोल नंबर लिख दिया यहाँ पे, और इस रोल नंबर के अंदर मैंने इंटीजर वैल्यू सेट कर दी। कौन सी वैल्यू, इंट वैल्यू सेट कर दी, है ना। तो इसके अंदर, किसके अंदर, इस पूरे के पूरे column के अंदर सिर्फ मैं इंटीजर वैल्यू रख सकता हूं, जैसे वन टू, है ना, वन टू या थ्री, और ये सारे ए वन से लेकर ए फोर तक क्या है, ये सारे के सारे आपके Attribute होते हैं। तो इस तरह से आप एक स्ट्रक्चर डिफाइन करते हो टेबल का। देख लो यहाँ पे लिख रखा है relational schema represents the name of the relation with its attribute, मतलब रिलेशनल स्कैमा पर क्या रिप्रेजेंट करता है? टेबल का नाम प्लस उसके Attribute. जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पर एक टेबल का नाम है और बाकी सारे क्या है, ये सारे Attribute है, है ना। A one, A two, A three और ए फोर। यहाँ पर ए वन की जगह अपन क्या रख देंगे, ए वन की जगह रोल नंबर रख देंगे। ऐसे ही ए टू की जगह नेम, यहाँ पर अपन क्या कर देंगे, ए टू की जगह नेम, है ना, और ए थ्री की जगह क्या रख देंगे, ए थ्री की जगह एड्रेस और ए फोर की जगह फोन नंबर। तो ए थ्री की जगह क्या लिख देंगे अपन, एड्रेस और, है ना, एड्रेस रख देंगे, और ए फोर की जगह क्या रख देंगे अपन, ए फोर की जगह रख देंगे अपन फोन नंबर, है ना। तो इस टाइप से ये टेबल का नाम प्लस Attribute, ये दोनों मिलाकर क्या कहलाते हैं, रिलेशनल स्कैमा कहलाते हैं। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद में अपन देख लेते हैं relational schema defines the structure of the relation. जैसा कि मैंने बताया ही है, रिलेशनल स्कैमा क्या करता है, स्ट्रक्चर डिफाइन करता है। किसके स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है, एक Relation के, मतलब एक टेबल के स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है।
सिक्स्थ नंबर पर अपन देख लेते हैं क्या, करंट Relation State या फिर cardinality भी बोल सकते हो उसको। जैसे ये एक टेबल है, इसके अंदर Attribute कितने हैं, तीन है, ए वन से लेकर ए थ्री तक, है ना। और हर एक आपका जो आपका ये Attribute है यानी column है, हर एक column का अपना एक Domain होगा। क्या होगा, Domain होगा। जैसे ए वन का एक Domain होगा डी वन, ए टू का एक Domain होगा, क्या होगा, डी टू, है ना। और ऐसे ही ए थ्री का एक Domain होगा, क्या होगा आपका एक Domain होगा डी थ्री, है ना। ऐसे हर एक का एक Domain होगा। तो करंट Relation State से मतलब समझ लेते हैं पहले। करंट Relation टेबल है, इस टेबल के अंदर कितने नंबर ऑफ रोज हैं, है ना, कितने नंबर ऑफ रोज हैं वो क्या हो जाता है आपका करंट Relation State हो जाता है। इसकी cardinality कैसे देखेंगे अपन,
देखो जैसे कि अपन को पता ही है कि टेबल, हर एक टेबल सबसेट होता है किसका, कार्टेशियन प्रोडक्ट का। आप बोलोगे सर कैसे, देखो इसको मैंने वेल डिफाइंड तरीके से बताया है, आप प्लेलिस्ट चेक करो उसमें आपको पता लग जाएगा। मगर अपन यहाँ पे देख रहे हैं क्या है, हर एक टेबल सबसेट होता है कार्टेशियन प्रोडक्ट का। अब जो आपका जो कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट होता है उसको अपन कुछ इस टाइप से रिप्रेजेंट करेंगे, है ना। जैसे एक Relation हो गया, मतलब टेबल हो गई, उस टेबल का सबसेट क्या हो रहा है यहाँ पर अपने पास में, जैसे कि अपन ने देखा ही था डी वन, डी टू और डी थ्री। अपन ने यहाँ पर ऐसे कैसे लिख दिया, D one cross D two cross और डी थ्री, है ना। अब cardinality को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, cardinality को इस तरह से, कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब अपन देख लेते हैं the cardinality of each set, मतलब हर एक सेट का cardinality क्या होगी। जैसे डी वन की cardinality कितनी होगी, डी टू की cardinality और डी थ्री की। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर कितने Tuple है, कितनी रो है, एक, है ना, दो, तीन, हर एक के अंदर तीन तीन ही है ना। यहाँ पर भी तीन है, ए टू के अंदर भी तीन है और ए थ्री के अंदर भी तीन है। तो यहाँ पर अपन लिख देंगे थ्री
यहाँ पर भी अपन लिख देंगे थ्री और यहाँ पर भी अपन लिख देंगे थ्री।
तो इसका आंसर क्या आएगा? देन थ्री की power three rows are possible in this table, मतलब इस टेबल के अंदर थ्री की पावर थ्री रोज पॉसिबल है।
अब अपन ये सेवंथ नंबर पे देख लेते हैं। सेवंथ नंबर पे अपन को दे रखा है Degree of relation, मतलब relation का मतलब एक टेबल होता है, तो टेबल की डिग्रीज क्या होगी ये पूछ रहा है। तो टेबल की डिग्री का मतलब होता है ये जो एक टेबल है इसके अंदर कितने नंबर ऑफ कॉलम्स है वही उसकी क्या कहलाएगी, उसकी डिग्री कहलाएगी। जैसे एक column ये हो गया है ना, ये पूरा का पूरा column है तो ये column वन हो गया, ऐसे ही column टू हो गया ये, ओके फ्रेंड्स, ये column टू, ये column थ्री हो गया है ना, और यहाँ पर ये column फोर हो गया। तो ऐसे करके कितने column है अपने पास में, फोर column है एक टेबल के अंदर। कितने column है, फोर column है एक टेबल के अंदर। तो इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी, इसकी डिग्री हो जाएगी, इस टेबल की डिग्री हो जाएगी four. The number of attributes, number of attribute, एक attribute ये, ये, ये और ये, ऐसे ही the number of attribute in the relation, मतलब एक टेबल के अंदर कितने नंबर ऑफ attribute हैं वही उसकी क्या कहलाती है, डिग्री कहलाती है, है ना। तो अपन डिग्री समझ चुके हैं, अब अपन आगे देख लेते हैं। अब एट्थ नंबर पे अपन देख लेते हैं Relation State. क्या देख लेते हैं, Relation State, मतलब एक टेबल की स्टेट क्या होगी वो देख लेते हैं। Relation मतलब क्या होता है, टेबल। यहाँ पे लिख रखा है टेबल इटसेल्फ, मतलब टेबल खुद ही क्या कहलाती है, Relation State कहलाती है। अब वो कैसे कहलाती है वो यहाँ पे देखो, ये स्टूडेंट नाम की टेबल है, है ना, और इस टेबल के अंदर अपने सामने ये attribute है, कौन कौन से, ये जो आपके सामने मैं बना रहा हूँ ये सारे attribute है। तो ये क्या कहलाएगा, ये रिलेशनल स्कीमा कहलाएगा। तो अपन बोल सकते हैं कि एक रिलेशनल स्कीमा के अंदर कितने नंबर ऑफ रोज है, कितने नंबर ऑफ रोज हैं, है ना। रोज को अपन क्या बोल सकते हैं, टपल्स। कितने नंबर ऑफ टपल्स हैं वही क्या कहलाता है, उस टेबल की Relation State कहलाती है। अब एक चीज समझने की कोशिश करो, ये जो Relation State है, ये Relation State है, ये दो टाइप की होती है। कौन कौन सी होती है देखो, एक तो होता है आपका इंटेंशन और एक होता है एक्सटेंशन। तो जो ये आपका रिलेशन स्कीमा है, मतलब ये हेडिंग कौन सी, ये हेडिंग प्लस ये एट्रीब्यूट्स, ये attribute सारे, ये तो क्या कहलाता है आपका रिलेशनल स्कीमा कहलाता है। इस रिलेशनल स्कीमा को आप इंटेंशन भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो, इंटेंशन भी बोल सकते हो। ये देखो इंटेंशन, इंटेंशन का मतलब क्या होता है, इंटेंशन मींस द हेडिंग. क्या होता है, हेडिंग होता है। टेबल की जो हेडिंग होती है उसको अपन क्या बोलते हैं, इंटेंशन बोलते हैं। तो इंटेंशन का मतलब समझिए आप, Relation State के दो टाइप होते हैं। ये जो Relation State है इसके दो टाइप होते हैं, कौन कौन सा, एक तो इंटेंशन होता है और दूसरा क्या होता है, एक्सटेंशन होता है। तो इंटेंशन का मतलब तो आप समझ चुके होंगे। दूसरे नंबर पे देख लेते हैं अपन एक्सटेंशन। एक्सटेंशन का मतलब होता है ये जितनी भी रोज होती है या फिर टपल्स होती है एक टेबल के अंदर, है ना, वो टपल्स क्या हो जाती है, वो आपकी एक्सटेंशन कहलाती है। तो यहाँ पर देख लो, एक्सटेंशन का मतलब relation extension means table itself. Table itself से मतलब टेबल इटसेल्फ से मतलब ये जो जितनी भी आपकी रोज है एक टेबल के अंदर, है ना, वो क्या कहलाएगी, वो आपकी एक्सटेंशन कहलाएगी।
अब Relation और Relation के बीच में डिफरेंस क्या है? तो ये जो Relation होता है ना, इसका मतलब तो होता है टेबल। क्या होता है? ये टेबल हो गया। और ये जो relationship है इसका मतलब होता है डायमंड, है ना, ये डायमंड के साइन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये दोनों अलग-अलग चीजें आपको पता होना चाहिए।